गर्मियों में बच्चे अगर घर में हों तो कुछ ना कुछ पूरे दिन डिमांड्स चलती ही रहती हैं। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही मजेदार और जबरदस्त टेस्टी ice cream की रेसिपी, जिसको आप सिर्फ 5 मिनट के अंदर तैयार करेंगे। इसको आज हम बनाएंगे कच्चा मैंगो बाइट टॉफी से। जी हाँ, टॉफी से ice cream. वही टॉफी जो बच्चे बड़े सब खूब चटकारे लेकर खाते हैं और यकीन मानिए इतनी जबरदस्त टेस्टी बनती है कि जो एक बाइट खाएगा ना फिर वो रुक नहीं पाएगा, वो 2-3 पॉप्सिकल तो खा ही जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स आप सभी लोगों से निवेदन है, अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हो तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर और आपके अपने चैनल कुक विद पारुल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कच्चा आम मैंगो बाइट popsicle बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे हमारी सभी की फेवरेट कच्चा मैंगो बाइट टॉफी। तो ये वाली ना जो पैकेट आता है इसका बड़ा वाला, मैंने तो खैर वो ले लिया था, आप चाहें तो ये गिनती के हिसाब से भी ले सकते हैं। 50 पैसे की टॉफी होती तो 1 रुपए की 2 टॉफी। तो इसमें से फिलहाल मैं ले रही हूँ सिर्फ 20-25 टॉफी, इससे ज्यादा की जरूरत नहीं है। हाँ, अगर आप ज्यादा बनाना चाहे पॉप्सिकल तो ज्यादा भी ले सकते हैं। तो इसमें से जो हमने 20-25 टॉफियां ली हैं उसका ऊपर से रैपर हटा देंगे और टॉफियों को निकाल लेंगे बिल्कुल इस तरह। आप सोच रहे होंगे कि टॉफी से ice cream कैसे बनेगी, बहुत ही सिंपल है। और जो बच्चे बाजार में हमेशा जिद करते हैं पॉप्सिकल्स लेने की, अब आप आसानी से खूब सारी पॉप्सिकल घर में ही बना सकते हैं, उनको खुश कर सकते हैं। और गर्मियों में तो ये चीजें बहुत ही अच्छी लगती हैं। और ये कच्चा आम मैंगो बाइट टॉफी में इतना बढ़िया फ्लेवर होता है ना, खट्टे वाले कच्चे आम का, कि मजा आ जाता है इसको खा करके। तो हमें इस पॉप्सिकल को बनाने के लिए, यानी इस चुस्की को बनाने के लिए किसी कच्चे आम को खरीद के लाने की भी जरूरत नहीं है, बस इसी टॉफी से बन जाएगी। यहाँ पर हमें टॉफी को करना है क्रश, तो चाहे तो मिक्सी में डालकर डायरेक्टली कर लीजिए, या फिर क्या करें, मैं तो बेलन से करने वाली हूँ, तो एक कोई पैकेट ले लीजिए और पैकेट में डालिए ये सारी कैंडीज और इस तरह से बस पैकेट को मोड़ करके थोड़ी सी कर दीजिए इनकी पिटाई, यानी कि इनको क्रश कर लेंगे। और ये लीजिए कैंडी हमारी बिल्कुल बढ़िया से देखिए क्रश हो गई है, पूरा पाउडर जैसे तैयार हो गई। बहुत ज्यादा क्रश नहीं करना है, बस इतना भर भी बहुत है। दरदरा सा इस तरह से पीस लेंगे। अब फटाफट से चलाइए चाय वाला पैन या कोई पतीला हो तो वो ले लीजिए और इसमें हम डालेंगे 2 कप भरकर पानी और मीडियम फ्लेम पर पानी को ना बढ़िया से पहले गर्म करेंगे। और पानी के गर्म होते ही इसमें जाएगी चीनी, क्योंकि कैंडी जब इतने पानी में डालेंगे तो फिर मिठास कम हो जाएगी और ice cream वगैरह में जब तक मीठा ना हो तो मजा नहीं आता। तो देखिए ये जो बड़ी वाली चम्मच होती है ना, इससे मैं पूरी 6 चम्मच चीनी डाल रही हूँ। अच्छे से चीनी को मीडियम फ्लेम पर घुलने देंगे, इससे आपकी ice cream बहुत ही बढ़िया बनेगी। जैसे बाजार में मिलती है ना बढ़िया बढ़िया कलर की ऑरेंज ice cream और पॉप्सिकल जिन्हें हम बोलते हैं चुस्कियां, तो बिल्कुल बढ़िया वैसा ही कलर और टेक्सचर आएगा जिस तरीके से मैं आपको बता रही हूँ। अच्छा, यहाँ ना चाशनी नहीं बनानी है, बस थोड़ा सा हल्का सा इसको बॉईल करके गाढ़ा करना है, हल्का सा।
ऐसे गर्मियों में कोई ice cream वगैरह हम बनाते हैं तो या तो दूध बहुत गाढ़ा करके कुल्फी बनानी पड़ती है या फिर क्रीम वगैरह के जरिए हम कोई सी ice cream बना पाते हैं। लेकिन बच्चों को खुश करने के लिए उनके मनपसंद पॉप्सिकल आप इस तरह से फटाफट बना सकते हैं, क्योंकि इसको बनाने के लिए सिर्फ टॉफी और पानी ही चाहिए और एक चीनी। बाकी आपको ना कोई फ्लेवर डालना है ना कोई एसेंस डालना है। हम कोई कलर भी नहीं डालेंगे क्योंकि जिस प्रोसेस से मैं बना रही हूँ ना इससे कलर भी बहुत बढ़िया आएगा, तो आपको कोई रंग अलग से ऊपर से डालने की भी जरूरत नहीं है। तो एकदम फटाफट बनकर तैयार हो जाएंगे। फिर बच्चों के फेस पर वो खुशी जो आएगी ना, उसको देख के ही आपका मन प्रसन्न हो जाएगा। और ये देखिए पानी में बिल्कुल बढ़िया से 2-3 उबाल आ गए हैं। अच्छी तरीके से पानी को बॉईल करना है। अब इस स्टेज पर इसमें हम डालेंगे हमारी क्रश्ड kachcha Mango Bite टॉफी जो तैयार की थी ना अभी। फ्लेम को लो कर देंगे और ये सारा पाउडर हम इसमें डाल देंगे। और ये देखिए धीरे धीरे करके आप देखेंगे कि जो पानी का कलर है वो और डार्क होने लगेगा। अच्छे से टॉफी को घुलने देंगे। शुरू में आपको थोड़ा सा चिपचिपापन लगेगा, पर ऐसे चलाइएगा जरूर लो फ्लेम पर, बिल्कुल पानी के साथ ये बढ़िया से घुल जाएगी। अगर आपको यहाँ पर ये लगे कि नहीं कलर उतना डार्क नहीं हो रहा है तो आप यहाँ पर अपनी चॉइस के अनुसार ग्रीन फूड कलर डाल सकते हैं। आप ये भी कर सकते हैं कि जैसे मैंने 20-25 के करीब टॉफियां ली हैं, आप थोड़ी सी ज्यादा टॉफी ले लीजिए अगर आपको ज्यादा डार्क चाहिए तो। यकीन मानिए पूरे किचन में कच्चे आम टॉफी की खुशबू फैली हुई है, लग रहा है जैसे मैं टॉफी बना रही हूँ। बहुत बढ़िया, इसको टेस्ट करेंगे ना एकदम बढ़िया लगेगी, ऐसे ही मन कर जाएगा इसको कि इसी तरह शरबत की तरह पी लो। एकदम बढ़िया से आप देख सकते हैं उबाल आ गया है, मैंने बिल्कुल बढ़िया से पका लिया है। और यहाँ देखिए कलर भी एकदम बेहतरीन। तो बस इस स्टेज पर इसमें हम फाइनली डालेंगे आधा नींबू का रस। इससे ना बहुत ही टैंगी और मजेदार फ्लेवर आएगा, बहुत ही बढ़िया लगेगी आपको। अगर आपको खट्टा कम पसंद हो तो आप बिना नींबू के भी बना सकते हैं, लेकिन इसको डालेंगे ना एकदम बढ़िया मस्त फ्लेवर आएगा पॉप्सिकल में। अच्छे से मिक्स कर देंगे और अपने कच्चा आम मैंगो बाइट वाली पॉप्सिकल के मिक्स को होने देंगे ठंडा। तो ये लीजिए हमारा मिक्स हो गया है बिल्कुल ठंडा और देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। मतलब इतना टेस्टी है, अगर आप ऐसे बॉटल भर के फ्रिज में रख लेंगे ना तो मतलब एक महीना आप आराम से एंजॉय कर सकते हैं। और थोड़ा सा सिरप डालिए और पानी मिलाइए, शरबत तैयार, वो भी कच्चा आम मैंगो बाइट वाला। तो ice cream जमाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं ये कुल्फी वाले मोल्ड। ऐसे वाले मोल्ड आते हैं ना, ऑनलाइन परचेज करने का लिंक नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स होता है ना वहां मैंने दिया हुआ है, तो आप इन चीजों को ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं, वैसे बाजार में भी इजीली मिल जाते हैं। या फिर आप क्या कर सकते हैं, इस तरीके के आपके पास शॉर्ट ग्लासेस हो ना तो इनमें आप जमा सकते हैं, स्टील के ग्लास में जमा सकते हैं, कटोरी में जमा सकते हैं। लेकिन बच्चों को वो मार्केट स्टाइल शेप पसंद होती है तो आप ऐसे अगर छोटे कांच के ग्लास हो उनमें भी जमा सकते हैं। या फिर ये जो पार्टी वाले डिस्पोजेबल पेपर ग्लास होते हैं ना, जो इजीली सब ज्यादातर सबके घर में रहते ही हैं, तो आप इनमें जमा लीजिए। इनमें से तो निकालना भी बहुत आसान है। बस अपने मिक्स को इस तरह से कुल्फी वाले मोल्ड में या ice cream मोल्ड हो आपके पास उसमें आप डाल दें। थोड़े से मैं ना छोटे वाले पेपर ग्लास में भी जमा रही हूँ, छोटे साइज की मिनी वाली पॉप्सिकल तैयार हो जाएंगी। अच्छा ये देखिए मैंने ना यहाँ पर थोड़ा सा बेस और बना लिया था क्योंकि हमारे घर में ये बहुत ही पसंद है, लेकिन ये मैं बना रही हूँ बड़ों के लिए। वो कैसे, मैं इसमें डाल रही हूँ आधा छोटी चम्मच चाट मसाला। फिर जो ये चटकारेदार पॉप्सिकल बनेगी ना एकदम मजा आ जाएगा। यानी ये वाली हो गई छोटों के लिए और ये वाली बड़ों के लिए। तो ये चटकारेदार बनाने के लिए चाट मसाला मैंने ऐड कर दिया है। थोड़ा सा इसे मिक्स कीजिए। ये मैं छोटे छोटे ग्लासेस में डाल देती हूँ। तो जब दिल चाहे शाम को खाने के बाद कभी भी आप इस चटकारेदार पॉप्सिकल को एंजॉय कर सकते हैं। तो लीजिए हमारी सारी ही कच्चा आम मैंगो बाइट पॉप्सिकल तैयार है। बस ऊपर से इनको कर देंगे कवर। तो यहाँ मैंने ले लिया है सिल्वर फॉइल वाला पेपर, या फिर आपके पास कोई प्लास्टिक शीट हो तो उससे भी कवर कर सकते हैं। तो इस तरह से बस कवर कर देंगे जिससे ऊपर बर्फ ना जमे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी मेहनत और रेसिपी अच्छी लग रही हो तो प्लीज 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 आपके अपने चैनल कुक विद पारुल को सब्सक्राइब जरूर करें। इस तरह नाइफ से एक छोटा सा करेंगे होल और इसमें लगा देंगे इस तरह से ice cream स्टिक। तो बस अब इनको मैं रख रही हूँ लगभग 5 से 6 घंटे के लिए सेट होने के लिए फ्रीजर में। तो फिर मिलते हैं 5 से 6 घंटे बाद। और ये लीजिए लगभग 5-6 घंटे हो गए हैं और बिल्कुल बढ़िया से हमारी कच्चा मैंगो बाइट आइस कैंडी है बिल्कुल तैयार। बस इस तरह से हाथ से हल्का सा हम इस तरह घुमाएंगे या पानी में हल्का सा घुमा लीजिए और बस इसको मोल्ड से निकाल लेंगे। सुपर, बहुत ही बढ़िया, एकदम यमी, ठंडी ठंडी और गर्मियों में तो मतलब मजा आ जाएगा, एकदम रिफ्रेशिंग और चिल्ड फील करेंगे आप। बच्चे तो छोड़ने वाले नहीं है। देखिए इसका कलर कितना सुंदर आया है, बहुत ही बढ़िया टेस्ट है। आप इसे जरूर ट्राई कीजिएगा। और बनाने में आपने देखा मिनटों का काम है और एकदम बच्चे सभी लोग खुश हो जाएंगे इसको खाकर। और ये देखिए जो चटपटी वाली हमने ये कच्चा मैंगो आइस कैंडी तैयार की है ना, इसके तो जब चटकारे लेंगे मजा ही आ जाएगा, एकदम लगातार आप खाते ही चले जाएंगे। लीजिए तैयार हो गई मिनटों में बहुत बहुत ही कम सामान से बनने वाली और सबका दिल खुश कर देने वाली हमारी कच्चा मैंगो बाइट आइस कैंडी, या आप इन्हें चुस्की, पॉप्सिकल कुछ भी बोल सकते हैं। जरूर ट्राई कीजिए, बहुत ही सिंपल है, आपकी भी बहुत ही अच्छी बनेगी। तो मेरा बेटा वेट कर रहा है इस पॉप्सिकल का, मैं उसको देने जा रही हूँ। आप फटाफट किचन में जाएं, बनाएं और सबको दें सरप्राइज। और इसकी लुकिंग देखिए कितनी मस्त लग रही है, देखने में जितनी अट्रैक्टिव है ना, खाने में तो पूछिए ही मत। तो कैसी लगी ये फटाफट बनने वाली ice cream, मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो please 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 like, share और आपके अपने चैनल कुक विद पारुल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सभी रेसिपीज की डिटेल्स आप मेरी वेबसाइट cookwithparul.com पर देख सकते हैं। Thank you for watching cook with Parul. जय हिंद, जय भारत।